i0 is the intensity of the principal maximum in the single slit diffraction then what will be the intensity when the slit width is doubled अब देखो जो भी intensity है उसका slit की width से कोई लेना देना नहीं है slit की width जो है या मैं यह बोल सकता हूँ कि बही जो i max है is independent of slit width है ना उसका कोई लेना देना है slit width का लेना देना है उसके spread से कितना spread होगा उससे लेना देना है तो पर यह इन्होंने तो सिर्फ intensity की बात करी तो जो पहले थी वही अभी रहनी चाहिए क्योंकि depend ही नहीं करती है